स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में देखेंगे नाइन क्लास का math exercise 10.4 10.3 तक कंप्लीट है, ना देखो तो playlist में जाकर के सारा वीडियो आप देख सकते हैं। तो 10.4 में आने से पहले कुछ कुछ परिमेय है, उसको पहले ये देख लेते हैं, उसके बाद फिर एक्सरसाइज में आएंगे। परिमेय 10.6, परिमेय नज़र आ रहा होगा, परिमेय कहता है 10.6 जो है 10.6, परिमेय 10.6 कह रहा है एक वृत्त की या सर्वांगसम वृत्त की, एक वृत्त या सर्वांगसम वृत्त माने दो सेम टाइप का वृत्त है ना, सेम सेम वृत्त, सेम त्रिज्या का वृत्त। तो एक वृत्त की बराबर जीवाएं केंद्र से या केंद्रों से समान दूरी पर होती है। तो एक वृत्त है, परिमेय 10.6 को याद रखिएगा, क्या कह रहा है, एक वृत्त है, इसकी समान जीवा है, मान चलिए ये एक जीवा है, एक ये जीवा है, अगर ये दोनों जीवा बराबर हो, अगर ये दोनों जीवा बराबर हो तो ये जो केंद्र है, इस केंद्र से ये दोनों का दूरी भी बराबर होगा, केंद्र से दोनों को की दूरी भी क्या होगी, बराबर होगी। ये कह रहा है केंद्र से यह जो दूरी है वो भी बराबर होगा। परिमेय सिक्स पॉइंट 10.6 का कहना है क्या कि एक वृत्त की बराबर जीवाएं, बराबर जीवा ये और ये जीवा मान चलिए बराबर है दोनों जीवा, बराबर जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती है। तो केंद्र से जो इसका दूरी होता है वो एक समान होता है, जितना बड़ा उतना ही बड़ा ये होगा, यानी ये वाला और ये वाला दूरी समान होगा। तो याद रखिएगा क्या, दो बराबर जीवा अगर हो, हो किसी वृत्त में, दो बराबर जीवा हो तो उससे जो केंद्र का दूरी है वो दोनों इक्वल होगा। लेकिन दूरी को नापेंगे कहाँ से, एक दूरी हो सकता है यहाँ, यहाँ, या ये भी हो सकता है, ये तो लंबा पड़ जाए हो जाएगा, इधर देखे तो ये थोड़ा छोटा हो जाएगा, ये सबसे छोटा हो जाएगा, ये लंबा हो जाएगा। तो दूरी मतलब सीधा 90 डिग्री में देखना है तब दूरी आएगा समझ में, है ना। जैसे यहाँ पे कोई है और कोई चीज़ यहाँ पे है ऐसे खड़ा, बोलेंगे इसका दूरी कितना है, तो दूरी मतलब क्या, इसका सीधा को देखेंगे, सीधा 90 डिग्री का डिस्टेंस को देखेंगे, ऐसा नहीं कि ऊपर जाकर ऐसा नापेंगे ना, ये कितना दूर में खड़ा है तो ये सीधा दूरी देखेंगे, ऊपर नहीं, है ना, ऊपर में तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो उसी तरह ये केंद्र है तो इसका सीधा 90 डिग्री जहाँ पे आएगा वहाँ से दूरी नापना है, तो दोनों का दूरी जो है एक समान होगा, ठीक है। तो समझ में आ रहा है, ये टेन पॉइंट परिमेय सिक्स का कहना है और एक परिमेय है 10.7, तो उसका क्या कहना है याद रखिएगा ये बातों को, है ना, क्वेश्चन में इसका यूज करेंगे। 10.7 कहा, कह रहा है कि एक वृत्त के केंद्र से समदूरस्थ जीवाएं लंबाई में समान होती है। अब हम उपरोक्त परिणाम के आधार पर उदाहरण लेते हैं, मतलब ये 10.7 कह रहा है यही बात को कि अगर कोई वृत्त है उसका केंद्र के समदूरस्थ यानी सेम बराबर बराबर दूरी में अगर दो जीवा बनाया हुआ है एक जीवा इधर मान चलो, एक जीवा इधर, अब बराबर बराबर दूरी है, दोनों का दूरी जो है बराबर है केंद्र से, मतलब कि ये दोनों जीवा भी आपस में बराबर होगा। तो जीवा अगर दो को बराबर है तो इसका केंद्र से दूरी बराबर है, और केंद्र से दूरी बराबर दिया हुआ रहेगा तो दोनों का जीवा भी बराबर होगा, ये समझना है, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे का विलोम है, एक दूसरे का उल्टा है, ठीक है। तो इसी से एक एग्जाम्पल लेते हैं और इसको और बढ़िया से समझते हैं। चलिए एग्जाम्पल नंबर टू देखिए। उदाहरण नंबर दो में कहा है, यदि एक वृत्त की दो प्रतिच्छेदी जीवाएं प्रतिच्छेद बिंदु से जाने वाले व्यास से समान कोण बनाएं तो सिद्ध कीजिए कि वो जीवाएं बराबर है। क्या कह रहा है, एक वृत्त, ये रहा एक वृत्त, इसका एक वृत्त की दो प्रतिच्छेदी जीवाएं, प्रतिच्छेदी जीवाएं यानी एक जीवा जो है वो दूसरे जीवा को प्रतिच्छेद करेगा, तो प्रतिच्छेदी जीवाएं हो गया, ये एक जीवा और एक जीवा ये मान लीजिए, ठीक है। तो एक दूसरे को क्या कर रहा है, ये प्रतिच्छेद कर रहा है, ठीक है। तो प्रतिच्छेदी जीवाएं जो है प्रतिच्छेदी बिंदु से जाने वाली व्यास, तो प्रतिच्छेदी बिंदु ये हुआ, इससे जाना वाला व्यास, तो ये केंद्र है, तो केंद्र से होकर ही व्यास जाएगा, तो इससे जाने वाला व्यास, व्यास मैंने दोनों तरफ टच करेगा, तो ये हो गया व्यास। तो ये जो व्यास है, जाने वाला व्यास से समान कोण बनाएं, समान कोण बनाएं, तो ये व्यास से समान कोण बना रहे हैं, यानी ये वाला कोण और ये वाला, ये व्यास है, ये क्या है व्यास, और ये जीवा, जीवा, तो दोनों जीवा जो है व्यास से समान कोण बनाए, ठीक है। ये दोनों कोण मतलब क्या है, समान है, समान कोण बनाए तो सिद्ध कीजिए कि वो जीवाएं बराबर है। तो यहाँ से समान एक बराबर कोण बना रहा है, तो ये दोनों जीवा जो है, एक जीवा दो जीवा, जीवा इसको वन का ये टू, दो जीवा है, ये दोनों जीवा आपस में बराबर है, ये हमको सिद्ध करना है, ठीक है। तो चलिए इसका नाम कुछ कुछ लिख देते हैं। एक केंद्र होगा, ये रहा केंद्र, तो केंद्र को तो ओ बोलते हैं, ओ ही रहने दीजिए। उसके बाद इसको मान लेते हैं ए बी सी डी, और जहाँ कट कर रहा है उसको ई मान लेते हैं। उसके बाद यहाँ पी और क्यू। क्वेश्चन में दिया है एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है, हैं? तो ओ केंद्र वाला एक वृत्त है, ओ केंद्र वाला एक, क्या करना है, सबसे पहले क्या दिया हुआ उसको लिखना है। ओ केंद्र वाला एक वृत्त है जिसका, जिसकी दो जीवाएं ए बी और सी डी बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करता है, ये दिया हुआ है, हैं? ओ केंद्र वाला वृत्त है जिसका दो जीवा कौन है, ए बी, ये वाला बी, ए बी और सी डी, दो जीवा है जो कि ई पर प्रतिच्छेद यानी कट रहा है। उसके बाद ई से जाने वाला व्यास, ई से जो व्यास जा रहा है पी क्यू, पी क्यू इस प्रकार है कि angle A E A E Q यानी ये वाला एंगल और डी ई क्यू यानी ये वाला, दोनों एंगल आपस में बराबर है, ठीक है, तो सिद्ध करना ए बी बराबर सी डी, यानी दोनों जीवा जो है बराबर है, ये हमको सिद्ध करना है। तो इसके लिए एक रचना करना होगा, क्योंकि जीवा बराबर है उसके लिए हम अभी परिमेय में बताएं कि जीवा बराबर रहेगा तो केंद्र से उसका जो दूरी है वो भी बराबर होगा, केंद्र से उसका दूरी जो है बराबर होगा। तो केंद्र से जीवा का दूरी तो यहाँ नहीं दिखा रहा है, केंद्र से जीवा कितना दूर है उसको तो दिखाने के लिए कोई रेखा नहीं है, तो उसके लिए एक रेखा खींच देंगे और ये रेखा कितना होना चाहिए 90 डिग्री, तभी दूरी दिखाएगा। इधर भी एक रेखा खींच देंगे इसका 90 डिग्री, तो वो उसका दूरी दिखाएगा कि इसका इस जीवा का, और ये रेखा जो है उस जीवा का दूरी दिखाएगा। 90 डिग्री में ही दूरी दिखाएगा। क्यों? क्योंकि अभी समझाए थे कि जैसे एक जीवा यहाँ है, यहाँ से नापना है, तो जो एकदम सीधा रहेगा वहीं से ना दूरी नापाएगा, तिरछा कर देंगे तब तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, ज़्यादा दूर हो जाएगा ना। दूरी मतलब कम से कम दूरी, तो कम से कम दूरी मतलब 90 डिग्री में देखना होगा तब पता चलेगा कम से कम दूरी, इसलिए 90 डिग्री खींचेंगे। तो इसी को रचना में लिखना है, कहा कि ये रचना अपने से की है, ये नहीं दिया हुआ था क्वेश्चन में। तो जीवाओं ए बी और सी डी पर क्रमशः ओ एल, ओ एल एक मान लीजिए और ओ एम इसको मान लीजिए, ओ एल और ओ एम ये 90 डिग्री पर खींचेंगे, ठीक है, लंब खींचेंगे यानी 90 डिग्री खींचे। अब प्रमाण लिख करके आगे बढ़ाना शुरू करेंगे। मेन चीज़ अब ये ये सब क्वेश्चन में दिया हुआ था और रचना अपने से थोड़ा सा की है। अब इसको बनाने का प्रयास करते हैं। चलिए हमको क्या करना है, बराबर करना है इस जीवा को। तो इस जीवा को बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, ओ एल और ओ एम को बराबर कर देंगे। ओ एल और ओ एम बराबर अगर हो गया तो कहेंगे कि परिमेय टेन पॉइंट क्या था, सिक्स सेवन, सेवन था, उसमें बताया था कि समान दूरी यानी बराबर दूरी पर अगर कोई लंब है, केंद्र से बराबर दूरी पर दो लंब है तो वो दोनों दो लंब है बोलते, केंद्र के से बराबर दूरी पर दो जीवाएं हैं तो वो दोनों जीवाएं बराबर होती है। इस तरह से परिमेय 10.7 से लिख करके हम उसको प्रूफ कर देंगे अगर ये दोनों जो दूरी है ये और ये ओ एल और ओ एम बराबर आ जाए तो, तो ये कैसे बराबर आएगा। चलिए इस भुजा को बराबर करने के लिए हमको ध्यान से देखिए, इसके अंदर में एक दो, ये दो त्रिभुज बन रहा है, तो ये दोनों त्रिभुज को बराबर कर देंगे यानी सर्वांगसम सिद्ध कर देंगे। तो दोनों त्रिभुज अगर सर्वांगसम हो जाएगा तो कहेंगे सर्वांगसम त्रिभुज का संगत भाग बराबर होता है, मतलब भुजा बराबर। तो बस सर्वांगसम करना है। सर्वांगसम करने के लिए तीन चीज़ बराबर होना चाहिए, या तो तीनों भुजा बराबर, या दो भुजा एक एंगल बराबर, या एक एंगल दो भुजा, इस तरह से कोई तीन बराबर होनी चाहिए। तो क्या क्या बराबर है, कैसे इसको सर्वांगसम हम सिद्ध कर सकते हैं, उसको सबसे पहले देखते हैं। ठीक है, सर्वांगसम कैसे होगा, तो कोई तीन, तीन चीज़ बराबर होना चाहिए, तीन गो भुजा बराबर, या दो गो एंगल, या एगो साइड बराबर, दो गो कोण, दो गो साइड या और एगो एंगल बराबर, इस तरह से सर्वांगसमता का नियम पढ़वे किए हैं। तो सर्वांगसम अगर हो जाएगा तो कहेंगे संगत भाग बराबर और बराबर कर देंगे। तो प्रमाण में आ जाते हैं डायरेक्ट त्रिभुज ए, ए कहाँ से आ गया, एल ई ओ और त्रिभुज एम ई ओ में, ठीक है। ये दोनों त्रिभुज का काम है, बाकी सब कोई काम नहीं है, ठीक है। तो चलिए दोनों त्रिभुज में देखते हैं। सबसे पहले ओ ई ओ ई भुजा उभयनिष्ठ दिख रहा है, ओ ई बराबर ओ ई दोनों में है, जिसको क्या लिखते हैं उभयनिष्ठ, दोनों में है यानी उभयनिष्ठ है। उसके बाद एक एंगल ये वाला दिया हुआ है L E O, angle L E O बराबर दिया हुआ है angle M E O, M E O, ये हम अपने से नहीं लिखे हैं, दिया हुआ है, दिया है, ठीक है, दिया है, देख लीजिए ये दिया हुआ है। ए ई क्यू बराबर डी ई क्यू, तो ए ई क्यू, तो यही वाला क्यू ना लिख करके हम यहाँ तक लिखे, ओ तक लिखे, तो बतवाए के है डी ई क्यू था, तो डी ना लिख करके हम यहाँ से लिख रहे हैं एम, वही लाइन को ना लिख रहे हैं एम ई ओ, ठीक है। तो ये दिया हुआ है, तो दो को चीज़ बराबर हुआ, और क्या बराबर, देखिए नब्बे डिग्री, रचना से तो नब्बे डिग्री आया है, E M O angle E M, इधर वाला पहले लिख रहे हैं तो इसका लिखते हैं E L O, E L O बराबर E M E M O, O angle बराबर, क्यों, रचना से, कहाँ से इसको लिखे, रचना से, रचना से बराबर लिखे। रचना में की है लंब है, दोनों लंब खींचे हैं, ए बी और सी डी पर लंब, ए बी और सी डी पर लंब खींचे, तो लंब मतलब क्या होता है नब्बे डिग्री, तो नब्बे डिग्री दोनों है तो मतलब दोनों आपस में बराबर है। तो देखिए दो एंगल बराबर है, वो भुजा बराबर, तो क्या लिखते हैं एंगल साइड एंगल सर्वांग समता से त्रिभुज क्या था एल ई ओ सर्वांगसम हो गया एम ई ओ, सर्वांगसम हो गया, तो इसका संगत भाग बराबर, तो इसका संगत ओ, ओ एम का संगत ओ एल है, इसीलिए ओ एल बराबर हो जाएगा ओ एम है, क्यों, तो रीजन लिख देंगे by C P C T, C P C T से हम इसको बराबर कर दिए। अब ये बराबर हो गया तो ये क्या है त्रिज्या, त्रिज्या नहीं वृत्त से दूरी है, वृत्त से जीवा की दूरी। तो परिमेय 7.6 में हम पढ़े, 7.6 और 7 में कि वृत्त से, वृत्त के केंद्र से जीवा, दो जीवा का दूरी अगर बराबर हो तो वो दोनों जीवा आपस में बराबर होगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं प्रमेय 10.7 से ए बी बराबर सी डी प्रूफ, ठीक है, ए बी सी डी के बराबर है, प्रूफ हो गया, बस इतना ही करना था। परिमेय 10.6 या 10.7 दोनों में से किसी को भी लिख सकते हो, उससे बराबर हो गया, ठीक, ठीक है। क्योंकि अभी हम देखें ना कि 10.6 परिमेय में पढ़े कि दूरी अगर केंद्र से ये जीवा का वो दूरी बराबर हो तो जीवा बराबर होगा, तो वही चीज़ सिद्ध करना था, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको एक दो बार बना के देखिएगा, ऐसे एक बार खाली सुनिएगा तो थोड़ा सा हो सकता है कन्फ्यूजन, इसको बार बार लिख लिख के इसको प्रैक्टिस करिएगा तब होगा, है ना। कहा कि कोनो फार्मूला थोड़ी है कि फार्मूला रट लीजिएगा काम चल जाएगा, या कोनो जोड़ घटाव भी नहीं है कि जोड़ घटाव कर दिए हो जाएगा, ये बड़ा माथा पेची है थोड़ा सा, ये यहीं पे मेन रहता है। जो चित्र है वही समझना है मैंने सब कुछ, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको प्रैक्टिस मांगता है, प्रैक्टिस करिएगा आ जाएगा। एग्जाम्पल था। अब आते हैं एक्सरसाइज का क्वेश्चन में, है ना, 10.4 में। 10.4 का पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा। हम्म, पहला क्वेश्चन कह रहा है 5 सेंटीमीटर तथा 3 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक, दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रहा है, दो वृत्त, एक वृत्त ये हो गया, एक वृत्त ये, दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहा है, एक, एक दो, दो बिंदु पर, तो एक का त्रिज्या दिया हुआ है कितना, 5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये 5 वाला मान के चलिए और एक यहाँ से मान चलिए बना होगा, तो यहाँ से यहाँ तक खींच देते हैं ना पूरा, तो ये 5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला है और ये वाला है यहाँ से इधर होगा 5 सेंटीमीटर यहाँ तक होगा ये केंद्र से, और ये वाला कितना है 3 सेंटीमीटर है यहाँ से यहाँ तक, यानी इसका त्रिज्या 3 है और इसका है 5। हाँ, उनके केंद्रों के बीच की दूरी 4 सेंटीमीटर है, मतलब एक केंद्र से दूसरा केंद्र के बीच की दूरी है कितना, 4 सेंटीमीटर, मतलब यहाँ तक का दूरी, एक केंद्र से दूसरा वृत्त का केंद्र का दूरी 4 सेंटीमीटर है। उभयनिष्ठ जीवा की लंबाई याद कीजिए, तो उभयनिष्ठ जीवा इसमें क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक जो जीवा खींचेंगे वही दोनों का उभ-, उभयनिष्ठ होगा, तो ये उभयनिष्ठ जीवा का लंबाई निकालना है, कितना लंबा होगा, ले उभयनिष्ठ जीवा का लंबाई निकालना है, कैसे निकली हो, तो ये परिमेय नहीं है, ये क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है, माने नंबरिंग क्वेश्चन है, ठीक है। तो दिया हुआ है, रचना है, कुछ है, ये सब लिखने का इसमें दरकार नहीं है, इसमें हमको आंसर लाना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको मान लेते हैं ओ, इसको मान लेते हैं ओ डैश, इसको मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, और ये जो है वो एम इसको मान। अब इसमें देखिए क्या क्या दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं। ए ओ बराबर 5 सेंटीमीटर है, ए से ओ ये त्रिज्या है तो इसको मिला देते हैं, त्रिभुज इसको बना देते हैं पहले, त्रिभुज बनेगा तब है कुछ बना सकते हैं, ऐसे तो नहीं होगा, है ना। त्रिभुज बना दिए तो ए ओ जो है 5 सेंटीमीटर है, काहे कि त्रिज्या ना है इसका, तो त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। और यहाँ से ओ डैश ए कितना है, ए ओ डैश कितना है 3 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद ओ से ओ डैश तक 4 सेंटीमीटर दिया हो, ओ से ओ डैश तक 4 सेंटीमीटर, तो हमको क्या निकालना है, ए बी, तो ए बी फाइंड करना है।
ए बी फाइंड करना है। एक चीज़ याद रखिएगा, ये जो ये जो है, ये दोनों ये दोनों आपस में बराबर है, बराबर होगा, यानी हम अगर ये बीच वाला जो है उसका दूरी निकाल देते हैं, यहाँ से यहाँ तक ही निकाल देते हैं, तो उसको दुगुना कर देंगे तो टोटल दूरी निकल जाएगा। इस सबको हटा देते हैं, ठीक है, ताकि थोड़ा साफ दिखे। ये पाँच है और ये तीन है, ये लिख दिए, और एक ठो खाली ये चार लिख देते हैं यहाँ से यहाँ तक, ठीक। हाँ, अब देखिए हमको ए बी पूरा निकालना है, लेकिन ये ए एम और बी एम ये दोनों इक्वल रहता है, आपस में बराबर रहता है, ठीक है। दो वृत्त है, उसके दो वृत्त एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहा है, तो उसका दो उभयनिष्ठ बिंदु से अगर ये जीवा खींचे तो ये दोनों आपस में ऊपर ही बीच में ही कटेगा, ये दोनों आपस में बराबर होगा। तो अगर हम एक ठो इसको निकाल लेते हैं, ये मान के चलिए दो अगर आएगा तो इसको दो से गुना कर देंगे तो दो दूनी चार होगा, अगर ये तीन आएगा तो तीन दूनी छः सेंटीमीटर टोटल लंबाई होगा, ठीक है। तो इस तरह से निकालना हो तो इसके लिए क्या करना होगा, त्रिभुज निकालना होगा। इसमें देखिए ये चार, ये तीन, ये पाँच, तीनों भुजा दिया हुआ है, ओ ए ओ ओ डैश। अगर ये त्रिभुज की बात करें, ये वाला जो त्रिभुज बन रहा है इसमें तीनों भुजा दिया हुआ है, बड़ा त्रिभुज है तीनों भुजा दिया हुआ है, और ये दो छोटा त्रिभुज बन रहा है, ठीक है। यहाँ से इसको एम मान लिया तो दो छोटा त्रिभुज, एक बड़ा त्रिभुज। तो बड़ा त्रिभुज में देखेंगे तो तीनों भुजा दिया हुआ है, तो तीनों भुजा दिया हुआ है। तो त्रिभुज वाला चैप्टर में हिरोन सूत्र में पढ़े थे कि जब तीनों भुजा दिया हुआ है तो उससे क्षेत्रफल कैसे निकालना हो, और क्षेत्रफल जब निकल जाता है उसके बाद फिर इधर से देखिए दो भुजा दिया हुआ है, तीसरा नहीं दिया हुआ है, तो तीसरा भुजा हम आराम से फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो हीरोन सूत्र लग जाएगा यहाँ, हीरोन सूत्र, हीरोन सूत्र निकालने के लिए पहले एस निकालते हैं, तो एस का फॉर्मूला तो A plus B plus C बटा दो, तो ए कितना है देखिए फाइव है, प्लस थ्री है, प्लस फोर है, तो बटा दो, चार तीन सात, सात पाँच बारह बटा दो, बारह बटा दो यानी दो छः बारह, तो एस आ गया छः, ठीक है, एस आ गया छः। अब एस छः आ गया, अब इसका हम क्षेत्रफल निकाल देते हैं, त्रिभुज ओ ए ए डैश का क्षेत्रफल हीरोन सूत्र से। तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है root under S into S minus A S minus B S minus C, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। लगाते हैं फॉर्मूला, एस आया छः, फिर एस छः माइनस ए है पाँच, फिर छः माइनस बी है तीन, फिर छः माइनस चार, तो हो गया ये छः, पाँच घटेगा एक, ब्रैकेट कितना लगा देते, गुना लगा देते, एक गुना छः में तीन घटेगा तीन गुना छः में चार घटेगा दो। तो इसको तोड़ते हैं का चीज़ रूट में, तो रूट में मतलब दो को अगर गुना गुना में आ जाए तो रूट से बाहर हो जाता है, तो तीन छः को तोड़ेंगे तो दो तीन छः होगा, एक को तो लिखने का जरूरत नहीं, एक तीन पहले से है, एक दो भी पहले से, तो देखिए दो दो बार आया मतलब रूट से बाहर, तीन भी दो बार है जोड़ा है मतलब ये भी रूट से बाहर, तो तीन दूनी छः, इसका क्षेत्रफल आ गया छः सेंटीमीटर स्क्वायर। तो एस भी छः, क्षेत्रफल भी छः, बड़ा डेंजर आया। अब हमको क्षेत्रफल का है निकाल दिए, यहाँ तो निकालना था ये, तो ये बीच में है, त्रिभुज का बीच में लंब है ना, नब्बे डिग्री में है, लंब है, तो त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल पता चल जाए तो उसका हाइट, ये तो ऊंचाई ना है त्रिभुज का, तो हाइट हम बता सकते हैं। कैसे बता सकते हैं? तो त्रिभुज, त्रिभुज ओ ए ए डैश का क्षेत्रफल, त्रिभुज का एक और क्षेत्रफल पढ़े हैं, आधा गुना वन बाई टू इंटू आधार इंटू ऊंचाई, तो इस फार्मूला को लगा देंगे, ठीक है। और त्रिभुज का क्षेत्रफल आया हुआ है कितना, छः सेंटीमीटर अभी आ गया, तो बराबर छः सेंटीमीटर लिख देंगे। तो वन बाई टू आधार है चार गुना ऊंचाई नहीं पता, तो एच लगा दीजिए, छोड़ दीजिए, ये कट रहा दो दूनी चार, तो एच बराबर हो गया छः, दो गुना में तो भाग में, तो दो तिया छः, तो ऊंचाई कितना आ गया, एच तीन आ गया। तो ऊंचाई आया, यानी ऊंचाई क्या है इसमें, ए एम है, ए एम, तो ए एम बराबर हो गया तीन सेंटीमीटर। अब चूंकि ए बी जो है वो ए एम का दुगुना है, दुगुना ऑफ ए एम, इसीलिए ए बी बराबर हो जाएगा दो गुना तीन, दो तिया छः सेंटीमीटर। ए बी निकालना था, ए बी आ गया छः सेंटीमीटर, ठीक है। क्योंकि ये क्या है, ये, ये बराबर होता है, तो ये छः तीन आया तो ये भी तीन होगा, तो तीन दूनी छः, तो उसी को लिखे ये जो टोटल है ए एम जिसको हमको निकालना है ए एम, वो ए ए बी निकालना है, जो टोटल है ए बी, ए बी, वो ए बी जो है दुगुना होगा ए एम का, तो इसी को लिख दे दुगुना ए एम, तो दुगुना ए एम तीन आया, तीन दूनी छः, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये न्यूमेरिकल था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, यदि एक वृत्त को दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद करें, ठीक, तो सिद्ध कीजिए कि जीवा के खंड दूसरे जीवा के संगत खंडों के बराबर है। जीवा का जो खंड है, टुकड़ा, दूसरा जीवा के संगत खंडों के बराबर है। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको हम चित्र में दर्शाने का प्रयास करते हैं। एक वृत्त है, वृत्त का केंद्र बना लेते हैं। तो बोल रहा है वृत्त की दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद कर रहा है, समान जीवाएं यानी जीवा जो इसका है एक समान है। मान चलिए एक जीवा इधर है तो एक जीवा ये हो जाएगा इधर, एक समान दोनों जीवा है, ठीक है, एक समान है, भले छोटा बड़ा दिख सकता है मेरा, लेकिन एक समान है ये, ठीक है। <laughs> एक समान जीवा है, दो जीवा दो की अंदर में, अंदर में ही प्रतिच्छेद यानी कट रहा है तो कट रहा है, ठीक है। परिच्छेद करें तो सिद्ध कीजिए कि एक जीवा के खंड दूसरे जीवा के संगत खंड के बराबर है, एक जीवा का खंड जो है दूसरा खंड के बराबर है। तो ये इसमें चलिए केंद्र है, तो केंद्र से पहले इसका दूरी उरी निकालने के लिए एक लाइन खींच देते हैं ये नब्बे डिग्री में, ताकि दूरी समझ में आवे। इसका भी एक नब्बे डिग्री खींचेंगे तो इसका दूरी समझ में आ जाएगा, केंद्र से कितना दूर है, वो कितना दूर है, वो उस एक इसको निकालना। तो इसको मान लेते हैं, चलिए नाम लिख देते हैं ए बी दिया हुआ क्या है, ओ केंद्र वाले दो वृत्त की दो बराबर जीवाएं ए बी तथा सी डी है, जो एक दूसरे को ई पर प्रतिच्छेद करता है। दो जीवा है ए बी और सी डी जो ई पर प्रतिच्छेद कर रहे थे, ये दिया हुआ है। तो दिया हुआ क्या है उसको क्वेश्चन से लिख सकते हैं। सिद्ध क्या करना है, तो बोला है इसका जो जहाँ से कट रहा है वहाँ से उसका जो संगत लंबाई है वो बराबर होगा, संगत खंड जो है बराबर होगा। तो ये खंड माने टुकड़ा, ये कट रहा उससे टुकड़ा, तो ये एक टुकड़ा बचा इसका और इसका टुकड़ा ये, तो ये दोनों बराबर होगा। तो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, ए ई बराबर ए ई वाला और ये ई सी या सी ई बराबर है। उसके बाद और एक खंड, एक टुकड़ा और बी ई, बी ई ये बराबर है किसका होगा, डी ई का, डी ये सिद्ध करना है, ठीक है। जीवा जो है जहाँ टूट रहा है, खंड हो रहा है, उसका संगत भाग बराबर है, तो इसका संगत ये बराबर और इधर का टुकड़ा का संगत ये टुकड़ा संगत बराबर है, दोनों ये सिद्ध करना है, ठीक है। तो एक रचना करें इसमें, रचना की इसमें, क्योंकि इसमें जीवा खाली दिया था, हम इसको मिलाए ओ एम और ओ एन का, तो ओ, ओ से एम तथा एन को मिलाए, ओ से इसको हम मिलाए, ताकि हम ये परिमेय पढ़ चुके हैं कि केंद्र से दूरी जो है बराबर होता है 90 डिग्री पर खींचने से, तो 90 डिग्री से इसलिए खींच दिए तो ये दूरी जो है बराबर होगा, ये दोनों बराबर होगा। ये बराबर हो जाएगा तो फिर त्रिभुज में सर्वांगसम करने में या जहाँ पे भी हो तो यूज कर सकते हैं इसको, ठीक है। ओ एम जो है ए बी पर लंब है, ओ एम जो है ए बी, ए बी पर लंब यहाँ 90 डिग्री है, और ओ एन जो है सी डी पर लंब है, 90 डिग्री है, ठीक है। ये परिमेय में पढ़ चुके हैं कि ये जो बराबर जीवा है तो इसका जो लंब है ये 90 डिग्री होगा, इसका दूरी जो है वो 90 डिग्री पर निकलेगा, 90 डिग्री पर ही इसका बीच का दूरी होगा, तो 90 डिग्री है, बराबर जीवा है तो ये दूरी भी बराबर होगा और 90 डिग्री होगा, ये पता है। अब आते हैं त्रिभुज में, ठीक है। त्रिभुज ई ओ एम तथा त्रिभुज ई ओ एन में, ये दोनों त्रिभुज में आ जाएंगे। त्रिभुज को सर्वांगसम करेंगे, सर्वांगसम करेंगे तो संगत भाग बराबर हो जाएगा, संगत भाग ब-, बराबर हो जाएगा तो फिर आगे भी धीरे धीरे बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या क्या है, ओ एम बराबर ओ एन है, ओ एम बराबर ओ एन, ये कहाँ से लिखे तो बराबर जीवाओं के केंद्र से दूरी, बराबर जीवाओं के केंद्र से दूरी, बराबर जीवा है तो केंद्र से दूरी जो है बराबर होता है, तो केंद्र से दूरी बराबर है, ठीक है। उसके बाद ई ओ और ई ओ, ई ओ और ई ओ उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ दिख रहा है ई ओ ई ओ दोनों त्रिभुज में, इसमें भी इसमें भी उभयनिष्ठ है। उसके बाद और क्या, एक एंगल दिख रहा है E M O, angle E M O बराबर एंगल ई एन ओ, ये कहाँ से प्रत्येक ये नब्बे डिग्री है रचना से, ये नब्बे डिग्री लिख सकते हैं, नब्बे डिग्री दोनों। तो दो भुजा एगो एंगल बराबर, तो क्या लिखेंगे, साइड एंगल साइड सर्वांगसमता से त्रिभुज ई ओ एम सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ई ओ एन। सर्वांगसम हो गया तो ई एम जो है ई एन के बराबर हो जाएगा, ई एम बराबर ई एन कहाँ से, by C P C T, C P C T से हम इसको बराबर कर दिए, ठीक है। तो ई एम और ई एन बराबर किए, हमको तो पूरा भुजा ये पूरा लंबाई बराबर करना है, लेकिन हम इतना सा भी किए, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए ध्यान से, उतना हो गया तो बाकी भी बराबर हो जाएगा क्या, क्योंकि देखिए ए बी और सी डी, अब देखिए ए बी बराबर सी डी ये तो दिया हुआ है, हम अपने से नहीं लिख रहे हैं, दिया है, कहा कि ये दोनों जीवा बराबर बोल दिया। अब देखिए ध्यान से, जीवा बराबर है, जीवा क्या है बराबर है, हमको ई एम पता चला, ई एन पता चला, बराबर आया अभी ई एम और ई एन बराबर किए। अब देखिए ए बी और सी डी का अगर हम आधा करें तो कहाँ तक पहुँचेंगे, ए बी और सी डी को आधा करें तो हम कहाँ पहुँचेंगे, तो ध्यान से देखिए परिमेय ए बी और ए, ए बी और सी डी को अगर आधा देखें, ए बी और सी डी का आधा देखें तो कहाँ जाएंगे, तो ध्यान से देखिए परिमेय हम देखे थे, कौन सा परिमेय 10.6 और 7 में बताएं कि केंद्र से जीवा की दूरी बराबर होती है, होती है बराबर, तो केंद्र से अगर दो बराबर जीवा है तो बराबर होती है दूरी, है जीवा की दूरी क्या होती है केंद्र से बराबर, ये, ये तो यहाँ पे यूज हो गया। लेकिन ये, ये बराबर है ये कैसे जानेंगे, तो एक और पढ़े थे कि केंद्र से, केंद्र से अगर कोई जीवा है उस पर 90 डिग्री खींचे, केंद्र से जीवा पर 90 डिग्री खींचे तो ये इसको दो बराबर भाग में बांट देता है जीवा को। केंद्र से 90 डिग्री का लंब खींचे, लाइन खींचे तो जीवा को दो बराबर भाग में बांट देता है। पिछला वीडियो में देखे थे पिछला पार्ट, तो ये केंद्र से लंब बना रहा है 90 डिग्री, मतलब ये जो 90 डिग्री बन रहा है एम पर, तो एम जो है इस जीवा को दो बराबर भाग में बांट रहा है, एम और बी एम। उसी तरह ये 90 डिग्री है तो इसको बांट रहा है सी एन और एन डी, इसको दो बराबर भाग में बांट रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, अगर इसका आधा करें, दोनों तरफ इसको आधा से गुना कर देते हैं, हैं one by two A B लिख देते हैं बराबर one by two C D, दोनों तरफ आधा आधा से गुना कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आधा से। अब दोनों का आधा करेंगे, ए बी का आधा करेंगे, ए बी का, तो ए बी का आधा करेंगे तो ए एम भेटाएंगे, ए एम सी डी का आधा करेंगे तो सी एन मिल जाएगा, सी एन, तो ए एम बराबर आ गया सी एन का, कोई समस्या नहीं। और अभी एक चीज बराबर आया था, क्या आया था बराबर, ई ओ सी ओ के बराबर है, वो नहीं ये वाला ई एम सी एन के बराबर है, ई एम बराबर है सी एन का, ई एन का, ई एम जो है ई एन का बराबर। चलिए मान लेते हैं ये वाला जो अभी था इसको सम-, समीकरण वन, तो इसको समीकरण टू। अच्छा एक इधर भी तो है बी एम, बी एम ये वाला बराबर हो जाएगा, इधर वाला भाग किसके बराबर होगा, बी एम कहाँ से आ गया, हाँ ए एम लिखे, ए एम बराबर है किसके, बी एम का, तो ठीक है लिखे थे बी एम बराबर सी एन, सी एन किसके बराबर है, एन डी या डी एन, तो डी एन का, इसको मान लेते हैं समीकरण तीन। अब देखिए समीकरण टू और वन को देखिए, टू में ए एम है, ए एम और इसमें ई एम है, तो A M E M E M, तो हमको ये वाला इधर वाला भागना चाहिए, ये वाला हमको चाहिए, ये वाला, तो ए एम में ई एम को घटा देंगे और इधर सी एन में ई एन को घटा देंगे तो बाकी आ जाएगा। मतलब सी एन में ई एन घटाना है, ए एम में ई एम घटाना है, तो समीकरण टू को वन से घटाने पर घटा दीजिए, ठीक है। देखिए A M, A M minus A M minus E M हो जाएगा बराबर ये सी एन है, C N minus E N हो जाएगा, ठीक है। अब घटाइए, ए एम यहाँ से यहाँ तक है पूरा, उसमें ई एम को घटा दीजिए, ई एम घट गया तो बन जाएगा ए ई, इधर वाला ए ई बन जाएगा ए ई बराबर इधर सी एन है, सी एन में ई एन घट गया यानी उधर घट गया तो बन जाएगा सी सी। एक तो प्रूफ करना था, हो गया है, यही ना प्रूफ करना था, कहाँ गया, अरे ए ई बराबर सी, ए ई बराबर सी हो गया प्रूफ। और वैसे ही फिर देखेंगे अब इधर को प्रूफ करना किसको, ई बी और ई डी, इसको प्रूफ करना है बराबर, ठीक है। तो कैसे सीध होगा, हो जाएगा आराम से हो जाएगा। हम्म, हम्म, देखिए ई एम और ई एन ये तो बराबर है, और इधर बी एम और डी एन भी बराबर है, तो दोनों को जोड़ देते हैं। कहाँ गया पहला समीकरण पहला और समीकरण तीसरा, तो समीकरण, समीकरण वन और थ्री को जोड़ने पर, इसको जोड़ने पर एगो घटाने पर आएगा, एगो जोड़ने पर आएगा। कैसे, तो जोड़ के देखते हैं। ई एम, ई एम में जोड़ना है तीसरा बी एम, बी एम बराबर इधर ई एन में जोड़ना है, इधर कहाँ है तीसरा डी एन। ध्यान से देखिए जोड़ के, यहाँ देखिए ई एम, ई एम ये है, ई एम इसमें जोड़ दीजिए बी एम, बी एम, तो का टोटल हो गया यहाँ से यहाँ तक। ये वाला लाइन में इसको जोड़ दिए तो टोटल हो गया यहाँ से यहाँ, यानी बी ई हो गया, तो जोड़े तो बी ई बराबर ई एन में डी एन जोड़िए, ई एन यहाँ से यहाँ तक और डी एन यहाँ से यहाँ तक, दोनों को जोड़ दिए तो ई डी हो जाएगा या डी ई डी, यही हमको प्रूफ करना था, यही ना था, बी बराबर डी, ठीक, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ तीसरा क्वेश्चन देखिए, यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद करें तो सिद्ध कीजिए कि प्रतिच्छेद बिंदु से केंद्र से बिंदु को केंद्र से मिलाने वाली रेखा जीवाओं से बराबर कोण बनाते हैं। चलिए सेम उसी के जैसा है, एक वृत्त है उसका क्या दिया हुआ है, ओ केंद्र वाले वृत्त की दो बराबर जीवाएं ए बी सी डी बिंदु ई पर प्रतिच्छेद करती है, ई पर प्रतिच्छेद करती है, दिया हुआ है। सिद्ध करना है M E O, M E O यानी ये वाला एंगल और N E O, N E O यानी ये वाला एंगल बराबर है, यही सिद्ध करना है। तो ओ को रचना की कि ओ को एम एन से मिला दिए, एम एन को मिला दिए, नब्बे डिग्री पर जो मिलता है, ठीक है, क्योंकि ये जीवा जीवा के बीच में नब्बे डिग्री मिलता है, इसका दूरी बराबर होता है, तो बराबर दूरी पर अगर लाइन खींचेंगे तो नब्बे डिग्री होगा, ठीक है। अब दोनों त्रिभुज को हम सर्वांगसम कर देते हैं, सर्वांगसम होगा तो बाई सी पी सी टी है, एंगल बराबर हो जाएगा। तो एकदम बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बस सर्वांगसम कर देना है। कौन सा, ये और ये त्रिभुज को। तो सर्वांगसम करने के लिए तीन चीज़ बराबर होना चाहिए, तो पहले देख लीजिए बराबर है कि नहीं। तो ये और ये, ये तो बराबर होगा, 10.3 परिमेय में देखे हैं, ओ एम और ओ एन बराबर होगा, क्योंकि बराबर जीवा है तो जी बराबर जीवा से केंद्र की दूरी बराबर होती है, ठीक है। तो चलिए एक बराबर हुआ, और क्या, एगो एंगल बराबर दिया, ये एंगल बराबर और एगो ये, चलिए हो गया बराबर, तीन गो चीज़ मिल गया। तो आएंगे त्रिभुज प्रमाण लिख करके, प्रमाण में जाएंगे तो त्रिभुज एम ई ओ और त्रिभुज एन ई ओ में, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले ई ओ ई ओ दोनों में लिख देते, ई ओ ई ओ ई ओ ई ओ भुजा दोनों में है, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, ई ओ ई ओ उभयनिष्ठ हो गया। और N O M O N O दोनों में एम ओ एन ओ क्या है, क्या लिख दे इसमें, बराबर जीवा के केंद्र की दूरी है ना, बराबर जीवाओं से केंद्र की दूरी बराबर होती है। बराबर जीवाएं हैं तो केंद्र की दूरी भी बराबर होगी, तो दोनों केंद्र की दूरी है तो बराबर है। और क्या चीज़ एक ठो था, हाँ नब्बे degree, E M O angle E M O बराबर angle E N O, E N O, ये प्रत्येक क्या है नाइन्टी डिग्री, साइड साइड और एगो एंगल, मतलब साइड एंगल साइड से सर्वांगसमता से त्रिभुज एम ई ओ सर्वांगसम हो गया त्रिभुज एन ई ओ का सर्वांगसम हो गया, तो हमको एम ई ओ बराबर सिद्ध करना था, हो गया। इसीलिए त्रिभुज एंगल एम ई ओ बराबर एंगल एन N E O by C P C T, ठीक है, यही प्रूफ करना था, प्रूफ ये नहीं करना था। एम ई ओ बराबर एन ई ओ, दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गया तो जाहिर सी बात है दोनों का संगत कोण बराबर होगा सी पी सी टी से, ठीक है। तो चलिए छः क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज में, तीन ही क्वेश्चन देखते हैं आज के वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में और तीन क्वेश्चन देखेंगे, क्या बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो, बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा तो फिर दिक्कत होगा आप लोग को भी हमको भी, इसीलिए आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं सेकंड पार्ट लेकर के, इसका तीन क्वेश्चन जो है वो तीनों क्वेश्चन उसमें।